Hi everyone, welcome back to RR cooking channel. मैं हूँ आपकी होस्ट रूपाली। तो आज हमारे किचन में बन चुका है एकदम स्वादिष्ट उड़द दाल का वड़ा, एकदम फूला हुआ, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं। बस इसी तरह का वड़ा अगर आप बनाना चाहते हैं तो यहाँ हर एक टिप्स मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए वीडियो पूरा एंड तक ज़रूर देखें ताकि आप भी घर में इसी तरह का परफेक्ट स्वादिष्ट और फूला हुआ वड़ा बना सके। दो बड़े से बाउल यहाँ मैं उड़द दाल लूँगी और दाल आप देख सकते हैं जिसमें कुछ छिलके बाकी हैं। इस तरह की दाल मैं वड़े के लिए यूज़ करूँगी। साथ में एक चम्मच यहाँ मेथी सीड्स भी हमें यूज़ करना है। इससे पहले तो अच्छे से वॉश कर ले क्योंकि हमें इसे ओवरनाइट भिगो के रखना है। करीबन आठ से दस घंटे इसे हम भिगोएंगे। फिर सुबह होते ही आपको इसका टेक्सचर बता दूँ, ये अच्छे से फूल जाती है, जैसे कि छिलके ऊपर आ गए हैं और दाल भी अच्छे से फूल चुकी है। अब हमें ये दाल अच्छे से वॉश करनी है और एक बार इसके लिए मैंने साइड में पानी ले लिया है और पानी में मैं ये दाल डाल दूँगी। फ्रेंड, जितनी बार आप इसे अच्छे से वॉश करेंगे, यानी इस पर जो झाग आता है वो हमें यहाँ निकालना है, इसलिए करीबन दो से तीन बार मैं इसे अच्छे से वॉश करूँगी और ये जो छिलके हैं यहाँ मैं निकालते जाऊँगी। इसका एक कारण है, जितनी हम इसे वॉश करेंगे उतना ये दाल सॉफ्ट बनती है और वड़ा भी हमारा सॉफ्ट बन जाता है। इसके लिए यहाँ मैंने ये वॉश कर लिए हैं। अब सारा पानी है ये इसे हम निकाल लेंगे। तो छन्नी में डालकर इसे हम पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देते हैं। तब तक आगे जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी देख लेते हैं। यहाँ हमें लाल मिर्च यूज़ करना है, जो कि दो चम्मच मैं यूज़ करूँगी क्योंकि मुझे तीखा वड़ा पसंद है। जीरा पाउडर आधा चम्मच, यह धनिया पाउडर आधा चम्मच, सौंफ एक चम्मच, नमक स्वादानुसार और कुछ लहसुन और अदरक के पीसेस और साथ में कटा हुआ हरा धनिया, ये हमें यूज़ करना है। तो यहाँ पंद्रह मिनट हो चुके हैं, पानी भी अच्छे से निकल चुका है। अब हमें इसे पीसना है। तो पीसते समय यहाँ बिल्कुल पानी नहीं यूज़ करेंगे। पानी डालने से ये जो मिक्सचर बनेगा वो बहुत पतला बनेगा और वड़ा भी बहुत ऑयली बन जाता है। इसके लिए यहाँ पानी बिल्कुल ना यूज़ करें क्योंकि ये पहले से तो सॉफ्ट बन चुकी है तो आसानी से ये पिस जाती है। यहाँ ये पीसने के बाद आपको बता दूँ, इतना ही गाढ़ा मिक्सचर हमें चाहिए जो कि एकदम परफेक्ट वड़ा लाने के लिए बन चुका है। बस इसी तरह से सारी दाल पीस लेंगे। साथ में एक चम्मच हमने मेथी सीड्स भिगोई थी, वो भी यहाँ फूल चुकी है, इसे भी हमें पीसना है। इसके साथ जो इंग्रेडिएंट्स हैं जैसे कि लहसुन, अदरक, सौंफ, ये भी इसमें डाल दीजिए और अच्छे से पीस लीजिए। यानी ये मसाला हम यहाँ बनाएंगे।
तो ये हो गया है रेडी। ये अब हम मिक्स कर लेंगे। अगर आप लाल मिर्च की जगह यहाँ हरी मिर्च भी यूज़ करें तो भी स्वाद बढ़िया आता है। तो यहाँ पीसते समय ये भी आप ऐड कर सकते हैं। बस अच्छे से मिक्स कर लें। ये बहुत गाढ़ा है, इसी तरह का ही मिक्सचर हमें चाहिए। बाकी मसाले भी यहाँ ऐड कर लेते हैं, जैसे कि जीरा पाउडर, धनिया पाउडर। अगर आप चाहते हैं यहाँ हरी मिर्च यूज़ करना तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं लाल मिर्च यूज़ करने वाली हूँ। और स्वादानुसार नमक, लेकिन ये अब ऐड नहीं करना है। नमक हम बाद में डालेंगे, जैसे कि वड़ा हम फ्राई करेंगे तब। तो बाकी सारे मसाले ऐड करते हुए अच्छे से मिक्स कर लें और एकदम परफेक्ट गाढ़ा मिक्सचर यहाँ रेडी कर ले। अब ऐड कर देंगे फ्रेशली हरा धनिया, जिससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। तो बस अच्छे से मिक्स कर ले। तो यहाँ आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, बस वड़ा आसानी से बन जाए, इस तरह की कंसिस्टेंसी है ये। आगे हमें इसमें ऑयल डालना है, इसके लिए मैंने तीन बड़े से चम्मच ऑयल गरम कर लिया है। इससे वड़ा एकदम सॉफ्ट बनेगा। अब इसे मिक्स कर ले, जैसे कि ये गरम है तो चम्मच की मदद से मैं इसे मिक्स कर लूँगी। अब इस स्टेज में जैसे कि वड़ा बनाने के लिए एकदम रेडी है, अगर आप तुरंत बनाना चाहते हैं तो अभी नमक ऐड कर दीजिए। अगर आप बाद में बनाना चाहते हैं वड़े तो ये फ्रिज में रख दीजिए। फिर इसमें ऐड करेंगे दो पिंच हींग, जैसे कि पाचन के लिए आसानी हो। फिर बाद में स्वादानुसार नमक। हमने नमक बाद में इसलिए डाला है ताकि ये जो मिक्सचर है ये पतला ना हो। तो नमक और हींग को अच्छे से मिला लें। फिर बाद में हम बनाएंगे इसके टेस्टी वड़े, जिसके लिए यहाँ प्लास्टिक बैग में यूज़ करने वाली हूँ। इसे थोड़ा सा पानी लगा ले और ये मिक्सचर हम निकाल लेंगे और इसे इस तरह से मसलेंगे थोड़ा हाथों से ताकि एकदम परफेक्ट शेप में ये आ जाए। ये पॉलीथीन पे मैंने रख दिया है और हल्के हाथों से, यानी थोड़ा हाथों पे पानी लगा ले और सिर्फ हमें ये प्रेस करना है और ये स्प्रेड करते जाना है। यहाँ थपथपाना नहीं है, आप देख सकते हैं सिर्फ मैं प्रेस करते हुए ये उंगलियां घुमा रही हूँ। इसी तरह से ये वड़ा आसानी से बन जाएगा। अगर आप यहाँ थपथपाएंगे तो ये कहीं मोटा या कहीं पतला बन जाता है, इसके लिए सिर्फ प्रेस करते हुए घुमाते जाना है। यहाँ आप देख सकते हैं एकदम आसानी से वड़ा हमारा बन चुका है। आगे यहाँ फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल रख दिया है और फ्लेम यहाँ देख सकते हैं हाई फ्लेम पर हमें ये वड़ा फ्राई करते समय डालना है। जैसे ही हम इसमें वड़ा डालेंगे, गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा है, फिर तुरंत यानी कि सिर्फ आधा मिनट के बाद मैं गैस का फ्लेम कम कर दूँगी। तो फ्राई करने की भी ये, ये टिप्स हैं, जैसे कि आप अच्छे से फ्राई करेंगे तो ही वड़ा फूलता है। बीच-बीच में इस पर ऑयल डालते जाइए, प्रेस करते जाइए और ये फूलता जाएगा। और पूरे एक साइड फ्राई होने के बाद ही जैसे ये फूलने लगेगा तब हम इसे पलट देंगे।
और ये देख सकते हैं आप, एकदम फूला हुआ सा वड़ा बन जाएगा। बस इसी तरह से कुछ आसान सी बातें आप ध्यान रखें और परफेक्ट फूला हुआ वड़ा यहाँ बना लीजिए। बहुत ही आसान होता है अगर हर एक टिप्स आप यहाँ ध्यान देते हुए ये वड़ा बनाएंगे। वैसे तो ये हमारे महाराष्ट्रियन पारंपरिक रेसिपी है, हम हर एक फेस्टिवल में ये बनाते हैं। अगर आप ये ऐसे भी बनाना चाहें तो नाश्ते में इसे दही के साथ सर्व करें, बहुत ही स्वादिष्ट होता है। साथ में अगर ये आप टिप्स फॉलो करते हुए बनाएंगे तो ये बिल्कुल ऑयली नहीं बनता है, क्योंकि वड़ा बनाते समय पानी का यूज़ हमने बहुत ही कम मात्रा में किया है। तो यहाँ आप देख सकते हैं गर्मा गर्म उड़द दाल का वड़ा, वो भी एकदम स्वादिष्ट और कुछ आसान टिप्स के साथ खास आपके लिए। जैसे कि मैंने आपसे कहा है वड़ा बिल्कुल ऑयली नहीं बनता है, तो ये आप देख सकते हैं ऊपर से तो ये बिल्कुल ऑयली नहीं है, साथ में बिल्कुल फूला हुआ सा। इसे मैं दही के साथ सर्व करूँगी। और इसकी एक ख़ास बात ये है, अंदर से भी ये बिल्कुल ऑयली और चिपचिपा नहीं बनता, क्योंकि यहाँ हर एक टिप्स का हमने यूज़ करते हुए ये परफेक्ट रेसिपी आपके साथ शेयर की है। होप सो आपको ये पसंद आई है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ में अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, जो कि इसी प्रकार से कुछ परफेक्ट ही मिलेगा। तब तक के लिए bye bye, take care.
Please subscribe RR cooking and press the bell icon for notification of new videos. Thank you.